বয়স।
কে বলছে বডি ফিটনেস তোমার তো তিন হাজার টাকা না পাঁচ হাজার।
रात होते ही Mumbai में देखिए क्या हो रहा है। kamathipura नाम तो आपने सुना ही होगा, अगर नहीं सुना तो कोई बात नहीं। वीडियो के अंत तक आप इस जगह की ऐसी सच्चाइयाँ जानेंगे जिन्हें जानने के बाद आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जहाँ एक तरफ माया नगरी Mumbai में चकाचौंध भरी जिंदगी देखने को मिलेगी, तो वहीं दूसरी तरफ लोग अपनी रातें रंगीन करने के लिए एक अलग ही तरीका अपनाते हैं। तो चलिए आज आपको Mumbai की उस बदनाम गली में लेकर चलते हैं जहाँ जाने के बाद अच्छे खासे शरीफ लोगों का ईमान बिगड़ जाता है। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल फैक्ट मंत्रा को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह की वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। भारत की आर्थिक राजधानी Mumbai, जिसे माया नगरी के नाम से भी जाना जाता है, ये एक ऐसा शहर है जहाँ लोग अपने सपने पूरे करने के लिए आते हैं। तभी तो हर साल लाखों लोग इस शहर में इस उम्मीद से आते हैं कि उनकी जिंदगी बदल जाएगी। पर यहाँ आने के बाद या तो लोगों की जिंदगी पूरी तरह से संवर जाती है या तो हमेशा हमेशा के लिए बिखर जाती है। ये भारत का एक अकेला ऐसा शहर है जहाँ पर कोई आपकी जिंदगी में दखल अंदाजी नहीं करता। आप जैसे मर्जी वैसे रह सकते हैं, लेकिन इस शहर की अपनी एक शर्त है और वो ये है कि आपको भी इसके मुताबिक रहना पड़ेगा। तभी तो लोग अपने आप को Mumbai की लाइफस्टाइल में फिट करने के लिए दिन रात लगे रहते हैं। पर वहीं इन सब चीजों से अलग कुछ लोग ऐसे भी हैं जो देश दुनिया की चिंता छोड़कर अपनी रातें रंगीन करने के लिए Mumbai के उस बदनाम इलाके में पहुँच जाते हैं जिसकी चर्चाएँ पूरे भारत में हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही समझा, हम kamathipura की बात कर रहे हैं। Mumbai के इस बदनाम इलाके को आज से कई सालों पहले लाल बाजार के नाम से जाना जाता था, जहाँ पर पहुँचते ही इंसान का ईमान बिगड़ जाता है। पाँच सौ, हजार, दो हजार के रेट में यहाँ पर जिस्म बेचा जाता है और उसे खरीदने वाले लोग बिना एक भी पल सोचे पैसा लुटाते हैं। बस आपके पास जेब में पैसा होना चाहिए, फिर ये जगह आपको किसी जन्नत से कम नहीं लगेगी। यहाँ पर जिस्म की काला बाजारी इतने भयानक तरीके से होती है कि उसके लिए बाकायदा एजेंट्स भी मौजूद होते हैं, जिन्हें हम आम भाषा में दलाल कहते हैं। अगर आप गलती से भी kamathipura की गलियों में पहुँच गए तो वहाँ हर कोई आपको अपने पास बुलाएगा, कोई किनारे ले जाकर बात करेगा और कुछ लोग तो हाथ पकड़कर ही आपको अंदर ले जाएँगे। अब इन सब चीजों के बाद आप समझ जाइए कि किसी भी शरीफ इंसान की शराफत किस तरह चुटकियों में तितर-बितर हो जाएगी। खैर, इस समय तो फिर भी यहाँ पर आपको गिने चुने लोग ही जाते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि जिस्म की काला बाजारी अभी थोड़ी ठंडी पड़ी हुई है। पर एक वक्त हुआ करता था जब यहाँ का बाजार इतना गर्म था कि लोग ना चाहते हुए भी इन बदनाम गलियों में पहुँच जाते थे। तभी तो साल उन्नीस सौ बानवे के वक्त यहाँ पर पैंतालीस हजार।
वैश्याएँ काम कर दी थीं। लेकिन उसी दौरान जब एचआईवी का संक्रमण बढ़ने लगा, तब धीरे धीरे यहाँ पर जिस्म बेचने वाली वैश्याओं की गिनती कम हो गई। वरना तो लोग इतनी ज़्यादा संख्या में यहाँ पहुँचते थे जिसकी कोई हद ही नहीं है। लेकिन एचआईवी का संक्रमण जैसे ही बढ़ा, लोगों के अंदर मौत का डर सताने लगा। कई सारी वैश्याओं ने वैश्यावृत्ति का काम छोड़ दिया और मौत के डर से मर्दों के अंदर का दरिंदा भी मर गया। तभी तो लोग यहाँ पर ना के बराबर आते थे, वरना क्या अमीर, क्या गरीब। हर कोई आपको kamathipura की इन्हीं बदनाम गलियों में किसी हसीना के साथ अपनी शाम रंगीन करता हुआ मिल जाता था। और उस समय डॉन वगैरह भी बहुत ज़्यादा हुआ करते थे Mumbai में। उनमें से अधिकतर लोगों की रातें इसी रेड लाइट एरिया में बीतती थीं, पर संक्रमण ने सभी के दिमाग ठिकाने लगा दिए और यही वजह है कि 2009 में यहाँ पर काम करने वाली वैश्याओं की गिनती पैंतालीस हज़ार से हटकर डायरेक्ट 1600 पर पहुँच गई। हालाँकि अब हालात पहले जैसे वापस हो रहे हैं, जहाँ ना सिर्फ़ वैश्याओं की गिनती बढ़ रही है, बल्कि यहाँ आने जाने वाले लोग भी भारी मात्रा में इस जगह में इंटरेस्ट ले रहे हैं। तभी तो रात के वक्त kamathipura की गलियाँ रोशनी से चकाचौंध हो जाती हैं, पर यहाँ की चकाचौंध के पीछे एक घना अंधेरा छुपा हुआ है और वो ये है कि यहाँ काम करने वाली अधिकतर महिलाएँ ज़ोर ज़बरदस्ती से यहाँ लाई जाती हैं। जी हाँ, आप जिस तरह नाटक और फ़िल्मों में देखते हैं कि कैसे महिलाओं को बहला फुसलाकर बड़े शहर का वादा दिया जाता है और फिर लाकर यहाँ बेच दिया जाता है। असल में पूरे भारत के अलग अलग कोनों से छोटे शहरों की लड़कियों को पहले बहला फुसलाकर कभी काम देने का बहाना बनाकर यहाँ पर लाया जाता है, तो कभी उनसे शादी करके उनको फंसा लिया जाता है और फिर यहाँ लाकर पांच हजार से दस हजार में बेच देते हैं, जिसके बाद उन लड़कियों की जिंदगी पूरी तरह से तबाह हो जाती है और उन्हें वैश्यावृत्ति करने के लिए मजबूर किया जाता है। पहले तो दलाल इन लड़कियों को पैसों का लालच देते हैं और फिर अगर वो नहीं मानती तो उन्हें बेहोशी के इंजेक्शन दिए जाते हैं, जिससे उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि उनके साथ क्या हो रहा है। और ये चीज कई सालों से यहां पर होती आ रही है। हालाँकि कई सारे लोगों ने यहां पर काम करने वाली वैश्याओं के हित में कई सारे फैसले किए, लेकिन कुछ लोग अभी भी चोरी चुपके इस काम को कर रहे हैं। यानी कि आप समझ लीजिए, अभी भी हजारों की संख्या में ऐसी लड़कियाँ हैं जिनकी जिंदगी इस तरह के रेड लाइट एरिया पर खराब हो रही है। हालाँकि जोर जबरदस्ती का काम आपको हर जगह देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ कुछ ज्यादा ही होता है। और इसीलिए हमने कहा था कि कुछ लोगों की जिंदगी तो यहाँ आकर संवर जाती है, लेकिन कुछ की पूरी तरह से बिखर जाती है। और उसी बिखरी हुई जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इन लड़कियों का भी है, जिन्हें मजबूरन इस तरह की चीजें करनी पड़ती हैं। पर यह चीज अभी की नहीं है, बल्कि kamathipura का इतिहास अंग्रेजों के समय का है। असल में दोस्तों 1924 के बाद अंग्रेजों ने इस जगह की स्थापना की थी ताकि अंग्रेजों के सैनिक अपने परिवार से दूर रहकर इस जगह पर ऐश कर सकें। हालाँकि उस समय तो विदेशों से महिलाओं को यहाँ पर वैश्यावृत्ति करने के लिए भेजा जाता था, तो उनमें से काम और उनसे ये काम पैसे देकर करवाया जाता था। पर समय बीतता गया और ये जगह दिन प्रतिदिन पॉपुलर होती गई, जिसके चक्कर में अब ये हाल हो गया है कि अंग्रेज तो देश छोड़कर चले गए, लेकिन उनका बसाया हुआ kamathipura अभी भी भारत के सबसे बड़े रेड लाइट एरिया में शामिल है। दोस्तों, Mumbai के kamathipura में सिर्फ वैश्यावृत्ति ही नहीं होती, बल्कि मानव तस्करी भी होती है, जो Mumbai के अलग ही सच को व्यक्त करती है। वैसे तो इन सब चीजों पर रोक लगाने के लिए सरकार दिलो जान से जुटी हुई है, लेकिन हमें नहीं लगता कि जब तक kamathipura जाने वाले लोगों की संख्या में कमी नहीं आएगी तब तक कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि अब यहाँ पर लड़कियों की संख्या बढ़ने लगी है और कई सारी लड़कियां खुद से इस काम को कर रही हैं, जहां इनमें से अधिकतर ऐसी हैं जिन्हें जोर जबरदस्ती से इस काम को करने पर मजबूर किया गया, और ये सब कुछ उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ के अलावा कुछ भी नहीं है। अब हमें तो ये पता नहीं कि हमारे देश में इस तरह की जिस्म फरोशी का धंधा कब बंद होगा और कब लोग धोखा देकर मासूम लड़कियों को इस तरह के दलदल में फेंकना छोड़ेंगे। वैसे आपने ये चीज भी नोटिस की होगी कि Mumbai का क्राइम रेट बाकी शहरों से थोड़ा सा कम है, खास करके रेप वगैरह के मामले में। और ये चीज इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर लोग अपनी रंगीन रातें करने के लिए किसी से जोर जबरदस्ती नहीं करते, बल्कि वो डायरेक्ट Mumbai की बदनाम गलियों में पहुंच जाते हैं। इसीलिए यहाँ पर kamathipura इतना ज्यादा पॉपुलर है। बाकी आपका इसके बारे में क्या कहना है और आप इन चीजों को किस तरह से देखते हैं, उसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और इसी तरह की शानदार वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए अपने चैनल फैक्ट मंत्रा को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए शुक्रिया। दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।